वे शब्दांश जो किसी मूल शब्द के पहले या पूर्व में लगकर नए शब्द का निर्माण करते हैं, अर्थात नए अर्थ का बोध करवाते हैं, वे शब्द उपसर्ग होते हैं। जैसे प्र, अति, अधि, आ, नि, उत, अप, अभि आदि सभी उपसर्ग होते हैं। और आज हम इस वीडियो में अधिकृत शब्द में प्रयुक्त मूल शब्द और उपसर्ग के बारे में जानेंगे। तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। दोस्तों, अधिकृत शब्द के अंदर अधि उपसर्ग होता है और कृत मूल शब्द होता है। एक बार फिर से बता देते हैं कि अधिकृत शब्द है, उसके अंदर अधि उपसर्ग लगा होता है। इसके अलावा साथ ही हम परीक्षाओं में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण उपसर्गों के बारे में भी जान लेते हैं, जो बार-बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो ऐसे उपसर्ग हैं, नंबर वन, अत्यधिक। दोस्तों, अत्यधिक शब्द के अंदर अति प्लस अधिक होता है, यानी अत्यधिक शब्द अति प्लस अधिक दोनों मिलने से अत्यधिक बनता है। और इस तरह से अत्यधिक शब्द के अंदर अति उपसर्ग होता है और अधिक शब्द मूल शब्द होता है। नंबर टू है अधिकृत। दोस्तों, अधिकृत शब्द के अंदर अधि उपसर्ग होता है और कृत शब्द मूल होता है, यानी मूल शब्द कृत होता है। एक बार फिर से बता देते हैं कि अधिकृत शब्द के अंदर अधि उपसर्ग होता है। नंबर थ्री है प्रसिद्ध। दोस्तों, प्रसिद्ध के अंदर प्र उपसर्ग होता है। नंबर फोर है अनुगामी। दोस्तों, अनुगामी शब्द के अंदर अनु उपसर्ग होता है। एक बार फिर से बता देते हैं कि अनुगामी शब्द के अंदर अनु उपसर्ग होता है। नंबर फाइव है निर्धन। दोस्तों, निर्धन के अंदर निर उपसर्ग लगा होता है। नंबर सिक्स है पुरोहित। दोस्तों, पुरोहित के अंदर पुर उपसर्ग लगा होता है। नंबर सेवन है चिरायु। दोस्तों, चिरायु शब्द के अंदर चिर उपसर्ग लगा होता है। नंबर एट है परलोक। दोस्तों, परलोक शब्द के अंदर पर उपसर्ग लगा होता है। एक बार फिर से बता देते हैं कि परलोक शब्द के अंदर पर उपसर्ग होता है और लोक शब्द मूल शब्द होता है। इस तरह से दोस्तों, हमने परीक्षा में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण उपसर्गों के बारे में भी जान लिया है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम यहाँ पर ऐसे ही हिंदी व्याकरण से जुड़ी हुई वीडियो समय-समय पर लाते रहते हैं। अगर आप किसी भी तरह की जानकारी चाहते हैं तो यूट्यूब पे सर्च कीजिए और अंत में लगाइए at the rate book study.
आपको हमारे चैनल की वीडियो मिल जाएंगी। मिलेंगे एक बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और अपना ज्ञान विकसित करते रहें।